जापान का पहला प्राइवेट रॉकेट श्रनिवार को लाँच होते ही कुछ ही सेकंड के भीतर जलकर राख हो गया जापान का मोमो टू रॉकेट को होकाईडो के ताइकी से लाँच किया गया था जिसे इंस्टॉलर टेकनोलोजी कंपनी ने बना कर तयार किया था रॉकेट के लाँच होते ही दू सेकंड के भीतर उसमें आग लग गई और फिर वो नीचे गिर गया टीवी फुटज के मताविक 10 मींटर तक उपर जाने के बाद उसमें आग लग गई और फिर वो लाँच पैड पर आकर गिर गया इस रॉकेट को 100 किलोमीटर से भी ज्यादा की दूरी तय करने थी लेकिन वो असफल रहा जापान में ये दूसरी घटना है जब लॉकेट रॉंच होने के बाद वापस आकर गिरा है इसे पहले पिछले साल जुलाई में ही कुछ ही मिनट के बाद इंजिनियर्स ने रॉकेट से कॉंटाक्ट खो देने से वो असफल हो गया था हाला कि शनिवार की घटना के बाद कमपनी ने कहा है कि वे रॉकेट बनाने की काम को जारी रखेंगे अला कि जापान की ये प्राइवेट कमपनी कई कोशुशों के बाद अभी तक जापान की सरकारी स्पेस एजेंसी जापान एरो स्पेस एक्स्प्लोरेशन को चुनौती देने में नाकाम रही है जापान की प्राइवेट कमपनी ने मोमो टू रॉकेट को अपरायल में बना कर तयार किया था जिसे अपने टार्गेट तक पहुँचने के लिए 100 किलो मीटर से ज्यादा का सफर तय करना था लेकिन रॉकेट लाउंच होने के 70 सेकंड के बाद भी नीचे कर गया तीम नूसनाओ